नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो आपको मार्केट में ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे चाहें तो अपने घर पे बना सकते हैं और घर की जो ज़रूरत की जो चीज़ें होती है डेली की, उन्हीं सब चीज़ों से ये बनती हैं। ये मेडिसिन इतना लाभकारी होता है कि अगर आपको शरीर में कमज़ोरी हो, आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस महसूस होता हो, या आपको सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करने में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस महसूस होता हो, या आपका मन नहीं लगता हो, या फिर आपका ऐसी कोई परेशानी हो जिससे आपको कमज़ोरी रहता हो, आपका शरीर दुबला पतला हो, आप चाहते हैं आपका शरीर मोटा हो, आपका शरीर फैले, आपका शरीर मजबूत हो, या आपके शरीर में ताकत बढ़े, इन सभी चीज़ों को दूर करने के लिए या इन सब चीज़ों को पाने के लिए एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा नुस्खे के रूप में आप इसे समझें या मेडिसिन के रूप में समझें जिसका आप अपने घर पे खुद बना के आप यूज़ करें तो इसका काफ़ी ज़्यादा इस बेनिफिट देखने को मिलता है। आप इसे लगातार पंद्रह दिन इस्तेमाल करें और फिर इसका यूज़ देखें, आप खुद बताएंगे कि इसका क्या बेनिफिट है, क्या बेनिफिट नहीं है। तो चलिए मैं आपको उसके बारे में मैं बताता हूँ कि वो चीज़ें बनाई कैसे जाती है और उसका कैसे इस्तेमाल करता है करना है और किन किन चीज़ों में करना है। देखिए, इसका नाम है वाजीकरण पिंड रस। इसको बनाने के लिए क्या क्या चीज़ आपको चाहिए? मिश्री चाहिए, उड़द की दाल का आटा लेना है यानी उड़द का बेसन लेना है, ठीक है। वंशलोचन चाहिए जो आराम से किसी भी आयुर्वेदिक जो मेडिकल स्टोर होगा जहाँ यहाँ पे जा या फिर जो भी पंसारी की जो दुकान होती है वहाँ पे आपको मिल जाएगा वंशलोचन। वंशलोचन का चूर्ण लेना है, गोदुग्ध यानी गाय की दूध लेनी है, गोघृत गाय के घी लेनी है, गेहूं का आटा लेना है। इन सबको एक में मिला लेना है और घी में पुआ पकाना है। यानी इन सभी को, मिश्री को, जो उड़द की दाल का आटा है इसको, फिर ये गाय के दूध दूध है, गाय के घी है, वंशलोचन का चूर्ण है और गेहूं का आटा, इन सबको आपस में मिला लीजिए। मिलाने के बाद दूध को, इन सभी जो मिला हुआ पार्ट रहेगा उसका पुआ पकाइए। जैसे होली में पकाते हैं ना पुआ, उसी तरीके का पुआ पकाना है। तो इसको तेल में नहीं बल्कि इसको घी में पकाना है, ठीक है। चाहे तो आप घी में उसको तल ले या फिर छान ले, जैसे आपको लगे, लेकिन घी में पकाना है, इसका ध्यान रखिए। इसको पुआ को जब आप पकाए तो पूरा नहीं पकाना है, यानी अधकचा होना चाहिए, न पूरा पका और ना ही कच्चा हुआ, पूरा कच्चा, यानी कि आपको दोनों तरफ से हल्का हल्का पका हुआ होना चाहिए। जब ये पक जाए तब उसके बाद इसको उतार लेना है और उसको उतार के टुकड़े टुकड़े कर लेने उस पुए का।
और उस पुए का फिर टुकड़े टुकड़े करके उसमें एक में इलायची और कोई भी और जो सुगंध करने वाले, जो इलायची हो गया, सौंफ हो गया, इस तरह के जो सुगंध पैदा करने वाली चीज़ें होती है, वो द्रव्य ले, वो पदार्थ ले और उसमें फिर उसको क्या करें, जो भी मधुर रस युक्त मुर्गे के मांस रस होता है, दूसरे तरफ में मुर्गा जो होता है उसके मांस को लेना है और उसको पकाना है। पका के और उसके अंदर की जो मांस वाला पार्ट है उसको निचोड़ लेना है। एक कपड़े में रखे, जब मा आ, उस मांस को पकाए और पकाने के बाद उस मांस को कपड़े में रखे और उसे निचोड़ ले और उसमें से जो भी उस मांस के अंदर से जो भी रस निकलेगा, यानी जो भी ग्रेवी वाला पार्ट होगा, उस पार्ट को लेना है आपको। मांस वाला पार्ट को ना लेके मांस का रस लेना है और उसके अंदर जो भी सुगंधित वाली जो भी द्रव है, चाहे जैसे कि इलायची हो गया, फ्लेवर अपने लाने के लिए वो डाल लीजिए। डाल के और इसी मांस वाले मांस, जो मुर्गे का मांस का जो रस है, इसी के अंदर जो आपने पुआ पका के उसको तोड़ लिया है, उसमें मिला दीजिए उस रस में और दोनों को मिला के फिर आप उसे खाइए। आप इसे खाना खाने से पहले लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, आप चाहें तो खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। और जब आप इसका सेवन करें तो उस समय ख्याल रखें इस बात का कि दूध का सेवन करें, ठीक है। यानी आपको भूख लगती हो या और ज़्यादा कुछ मन करता हो तो आप बीच-बीच में दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, दूध पी सकते हैं। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं और लगातार पंद्रह दिन का इस्तेमाल करते हैं, दिन में एक बार से दो बार या तीन बार, अगर एक बार में आपको अच्छे से पच जाता तो एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं, दो बार आप पचा लेते हैं तो दो बार इस्तेमाल करें, तीन बार पचा सकते हैं तो तीन बार इस्तेमाल करें, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप इसका पंद्रह दिन तक इस्तेमाल करते हैं तो आपकी बॉडी से जो भी कमजोरी नाम की जो चीज़ है ना, वो काफ़ी दूर चला जाएगा। आपका शरीर एक अलग ही चमक वाला हो जाएगा, आपके शरीर में एक अलग ही तरह की ताजगी, एक एनर्जी महसूस होगा जो आपको इससे पहले नहीं महसूस हो रहा होगा। इसका लाभ कहाँ कहाँ होता है? इसका लाभ ये वृक्ष बताया गया है। वृक्ष के मतलब कि आपके बॉडी के अंदर इतनी पोटेंसी हो जाएगा कि आपको किसी भी सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करने में कभी आपको कमजोरी जैसा कोई महसूस नहीं होगा। पुष्टिकारक है, यानी कि आप जब इसका सेवन करेंगे तो आपकी बॉडी में लगता है आपकी बॉडी काफ़ी हेल्दी बनता है, काफ़ी आपकी बॉडी में ताकत महसूस होता है और बल बलवर्धक है, आपके शरीर में काफ़ी फोर्स, काफ़ी ज़्यादा बल का महसूस होता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक हो चुका हूँ, काफ़ी ज़्यादा मेरे अंदर किसी भी तरह की कमज़ोरी नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो ये बहुत आसानी से आप अपने घर पे बना सकते हैं। मुझे मेरे ख्याल से केवल आपको वंशलोचन लेने में थोड़ी सी परेशानी हो सकती है और वो कोई भी पंसारी की दुकान पे आपको मिल जाएगा, नहीं तो आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। ये आप इसका इस्तेमाल करके घर पे बना सकते हैं और मैंने इसकी विधि भी लिख दी है ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना आए। अगली वीडियो में मिलते हैं किसी और मेडिसिन के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।